पड़ोसी का वाईफाई फोन पर क्लास, सड़कों पर समोसे बेचने वाले सनी ने कुछ ऐसे कर लिया नीट क्रैक। दिन में बेचा समोसा, रात रात जाग कर की पढ़ाई। 18 साल का सनी बोला, समोसा बेचना नहीं है मेरी किस्मत। पिता छोड़ गए, समोसा बेच घर चलाया। इस लड़के की सफलता देख फिजिक्स वाले के मालिक पहुंच गए मिलने। मिसाल बना सनी, समोसा बेचते हुए फोन से देखता रहा वीडियो, रात भर जाग कर करता पढ़ाई, तब कर पाया नीट टॉप। हालात हालात के जिम्मेदार नहीं होते, चाहे हालात जैसा हो, हम अपने हालात को बदल सकते हैं। सनी ने भी यही कर दिखाया है कि मेहनत और लगन हो तो सड़कों पर समोसा बेचने वाला भी नीट टॉप कर सकता है। कई बच्चे अच्छी सुविधा में भी कमियां निकालकर पढ़ाई को सही मन से नहीं करते और सनी ने समोसा बेचकर फोन से पढ़कर नीट जैसी कठिन परीक्षा टॉप की है। यही वजह है आज हम सनी कुमार की बात कर रहे हैं। जो सनी जिसने धूप झेला, जिसने पसीना बहाया, जो आग के सामने खड़े रहकर समोसा तला, जिसने लोगों को समोसे बेचे, जिसकी कमाई से घर चला, और वही सनी जिसने नीट टॉप किया। सनी की कहानी कुछ ऐसी है कि पिता बचपन में ही छोड़ गए, मां ने अकेले पाला पोसा, एक बड़ा भाई और सनी दोनों बड़े हुए तो दोनों ने घर की जिम्मेदारी अपने कंधे पर ली। दोनों भाइयों ने समोसा बेचना शुरू किया। नोएडा की सड़कों पर सनी अपने भाई के साथ समोसे बेचा करता था। दिन में स्कूल जाता, फिर शाम को समोसे बेचता, जिस दौरान समय निकालकर फोन में वीडियो चलाकर पढ़ाई भी करता। भले वो समोसे बेच रहा हो, मगर उसका लक्ष्य डॉक्टर बनना था और उसका ध्यान हमेशा पढ़ाई पर होता था। देर शाम वो समोसे बेचकर घर लौटता तो रात भर जाग कर पढ़ाई करता। यहाँ तक कि पढ़ाई करते हुए रात भर जागने की वजह से उनकी आंखों में भी दर्द होने लगता था। नोएडा के एक 18 साल के समोसे वाले ने नीट यूजी परीक्षा पास करने वाले सनी कुमार की कहानी फिजिक्स वाला के मालिक अलख पांडे ने दुनिया को बताई। फिजिक्स वाला के अलख पांडे ने सनी की कहानी शेयर की। अलख ने बताया कि कैसे एक समोसा बेचने वाले ने नीट परीक्षा क्रैक की है, वह भी उत्तम अंकों से। अलख बताते हैं, सनी के कमरे की दीवारों पर नोट्स चिपके हुए हैं, इन्हें देखकर वो भी हैरान रह गए थे। सनी ने बेहद मेहनत से पढ़ाई की है। उनकी कहानी सुनकर अलख पांडे ने उन्हें छह लाख रुपए की स्कॉलरशिप दी है। मेडिकल कॉलेज की फीस भरने का वादा भी किया है। अलख पांडे अक्सर ऐसे बच्चों की कहानियां शेयर करते हैं जिन्होंने मुश्किलों का सामना करते हुए अपनी पढ़ाई पूरी की है। सनी का डॉक्टर बनने के जुनून को देखकर वो उनकी आगे की पढ़ाई में मदद करना चाहते हैं, जिसके लिए छह लाख की स्कॉलरशिप उन्होंने दी है। नीट यूजी परीक्षा मेडिकल कॉलेज में दाखिला के लिए होती है। सनी ने सिर्फ एक साल की तैयारी में 720 में से छह अंक हासिल किए, वो भी सिर्फ एक साल की तैयारी में। सनी ने बताया कि वो स्कूल के बाद अपनी दुकान संभाला करते थे। देर शाम घर लौटने के बाद रात तक पढ़ाई करता था। सनी का कहना है कि मैं हमेशा से सोचता था कि समोसे बेचना मेरा भविष्य तय नहीं करेगा। वो बताता है कि कई बार रात रात भर पढ़ाई करने से उनकी आंखों में दर्द होने लगता था। सनी को बचपन से ही दवाइयों में दिलचस्पी थी। वो जानना चाहता था कि लोग कैसे ठीक होते हैं, इसलिए उसने बायोलॉजी विषय चुना। सनी की सफलता सभी छात्रों के लिए मिसाल है।